आज कच्छा बारा के विद्यार्थियों के लिए है प्री बोर्ड का पेपर देख रहे हैं इंगलिस दो हजार तेज का बहुत बहुत महत्पूर कुश्चन पेपर है ये देख रहे हैं अगर आप एक बार देख लेते हैं तो बहुत रिपीट होने वाला है बहुत ही करते हैं पहले एक बार पूरा देखना तो आपको सब कुछ दिखाई दे रहा है देख रहे हैं ना प्री बोर्ड इग्जामनेशन दो हजार तेज इस इंगलिस कच्छा बारा देख रहे ना बी वन ट्वैल्व इंगलिस देख रहे न और निर्देश हम नहीं पढ़ेंगे 1. Read the following passage carefully and answer the question that follow. Books are the best friend that a man has. They insert a strong influence in modeling one's thought and ideas, hope and desires, inclination and aspiration through all figure time. The companionship of books is the best companionship and like all friendship grow, sweeter and sweeter with the passage of time. It contributes to the happiness of man and removes the sorrows that fall to the lot of all human beings. We can always turn to books for solace and comfort when life appears to be dull and deary, when death of a beloved person makes one loss the release of life, or when illness or priority brings disappointment and dejection. देख रहे ना पूरा आपको दिखाई दे रहा है. इसमें पहला question है. What are the best friend of a man? तो यहां लिखेंगे जहां लिखा है what? यहां लिखेंगे books. जहां लिखेंगे books are the best friend of a man. तीन नमबर आपका मिल गया. देख रहे हैं. Where can we get solace and comfort in this appointment? देख रहे हैं? Where can we get solace? हम एका की पन और आराम कहां दिस in this appointment? निरासा हमें का मिलती है. Where? Where can? मतलब जब आपके पुस्तक नहीं रहते हैं, बिलकुर इसमें पढ़ेंगे तो आप पाजाएंगे पूरा. देख रहे हैं ना? दा कंपेंशेंग बुक्स इस दबेश करेंगे लाइक आल दा फ्रेंशिव सुटर आइंड सुटर मतलब इसी में happiness इसी में है, आप हैं मिल जाएगा. तीसरा है, इस्प्लें दा अंडरलाइन वर्ड गिब दा सुटेबल टाइटर आफ दा पैसेज, पैसेज का पूरा सीरसा तो बुक्स जिसके बारें पूरी कहानी घूम रही हो है टाइटल होता है, तो गिब दा सुटेबल, तो सुटेब का सिनोनिम होता है, सोलेश, देख रहे हैं ना, इसको लिख देंगे, अगला है, सेक्शन भी राइटिंग, राइट एक कंपोजिशन अन अर्टिकल आने वर्ड आदा फालविंग, टापिक 151, एक सो सो से एक सो पचास सब्दो लिखना, पी टीओ का रपला, प्लेश टर्न देख रहे हैं ना, किसी एक पर लिखना है, राइट लेटर तो आर मायर आफ दा कार्पोरेशन रिगार्डिंग, डिस्पोजल आफ सोलिट बेश्ट, इस पर लिखना है, लेटर एक ग्रामर है, चेंज एनिवन आफ दा फालविंग संटेंज इन तो इन डारेक्ट आप आइफ फर्स पर संटेंज होता है, राम इज वाइज पूरिश्ट आप राम इज जन टाल, राम इज वाइज आइज जन आलसो, मतलब राम वो दिमान भी है, और वो दिमान है और सजन भी है, तो दूसरा है कंपलेक्स में, इसका मदलब वो इतना थका हुआ है कि वो खड़ा नहीं सकता, फिर है ट्रांस फार्म इन वर आप दा फालूंग सेंटेंज, आइज डारेक्ट इज विदिन दा ब्रेकट, किस में कह रहा है, इसका में अन लड़कियों के बेच्छा अधिक हुसियार है, अर्थाथ वो कछ्छा में सबसे खुसियार लड़की है, तो इसको सुपरलेटिव जिगर कैसे बताएंगे, देखिए, इन टेलिजेंट का होता है, पहला फार्म है इन टेलिजेंट, दूसरा है मोर इन टेलिज तो जहां मोर हैं वहां मोस्ट कर देंगे, शी इज मोस्ट इन टेलिजेंट, अब यहां पर दायन एन अधर हटा दीजिएगा, तो कहने को लड़कियों सी इज मोस्ट इन टेलिजेंट, गर्ल इन दा क्लास, बस सही हो गया, अब का, फिर है, इन टूपैसी बाज में है, इन टू, तो काइंड मैं बिल पीटी पूर, तो काइंड मैं बिल पीटी दा पूर होना चाहिए, दा पूर करेंगे, गरीब लोगों के उपर, गरीब का भवजन दा पूर होता है, आई बेंट आउट फार वाक, तो आई बेंट आउट टू वाक, यहां टू लिखेंगे, तो यहां पर लिखेंगे वाज एनी दा वाज एनी आ हदा सिंपन अब इसका सही कर लेंगे अपना देख कर नहीं दो तीन हो गया उज एनी वन अफ पर फार्म के अरस ही और सेयों ऑन सेंटेंस भाझब दो मेंक sowॉत वमहाने बताना है जो कंपल्ट देखिए एक कोर्स हमाने होता है भद्धा मोटा कपड़ा कहते हैं इसको है कोर्स दिस इज कोर्स क्लोथ यह मोटा कपड़ा है देख रहे ना it is course clothes और यह है course महले पाठ क्रम समझने हैं पाठ क्रम the course of the course of session the course of English is very interesting वालब अंग्रेजी का पाठ करम बहुत ही रुचकर है या the course of English is very simple जो भी लिख दें अंतर स्पस्ट हो जाएं choose the correct option to the answer of following question दो दो नंबर के हैं सभी देख रहें नंबर भी दिखाई दे रहा है the antonyms of deep is antonyms deep का antonyms below क्या होता है silo deep माने गहरा होता है silo माने चिछला the synonym of abortive is unsuccessful यह है synonym प्रयाबाची है इसका देख रहें ना तिसरा है the dot dot आप दा कायर सार सार मतलब बिल्ली के पंजे क्या होते है सार नुकिले होते है दा पाज आप यहाँ पाज पी यह जबलू है तवाज माने पंजा दा पाज आप कायर सार सार ए परसन हू नोज मेली मेनी foreign language वह अब्यक्ति जो बहुत सी विद्यसी भासाओं को जानता है पोली ग्लाज तिसरा विकल चाउथा है extreme old age वैने माइन भी हैब लाई के फूल आत्तधिक बिद्धावस्था जो एक पागल की तरह हुआ आदमी जो पागल की तरह बेवार करता है क्या का रहता है dotage d-o-t-e-g-e dotage देख रहे हैं अगला कुश्य लेते हैं अगला कुश्य लेते हैं पहले देखिए हिंदी का translation पूरा पढ़ रहे हैं फिर अंग्रेजी बता रहे हैं महाराजा रणजी सिंग के यहां अंग्रा चक था फिर तिसरा है वह जाद का प्रामर था फिर देख रहे हैं अगला है उसने सबसे पहले लाहौर में पांच रूपए मासिक पर नौकरी की तो ही फ़स्ट टुक अप एजाव इन लेवर एट फाइव रूपीज ए मंद देख रहे हैं अगला है तराज धीरे धीरे उसने उन्नत की ग्रवली ही प्रोग्रेश्ड धीरे धीरे उन्नत की और महाराज के महल में अंग्रच्छक के रूप में काम करने लगा तो अगला होगा इसका I had started working as a bodyguard in the महाराज palace देख रहे हैं ना एक दिन महाराज एक दिन एक दिन महाराज इसका होगा इसका होगा One day the king came out of the palace to see the condition of city मतलब एक दिन महाराज नगर की हालत देखने के लिए महल से बाहर आए रात बहुत बीत जाने पर वह वापस लोटे उस समय खुसहाल सिंग उस समय खुसहाल सिंग पहरे पर था वह अपने मालिक को ना पहचान सका अता उसने उन्हें महाल में नहीं जाने दिया दूसरे दिन जब उसने महाराज को पहचाना तो वह बहुत घबराया, कि महाराज ने उसे इनाम में एक बड़ी जागीर दी, देख रहे न, at that time, मतलब एह है, they return after it was very late in the night, मतलब महाराज बहुत देर से आये थे, at that time, उस समय, Khushal Singh was on guard, duty पे थे, he could not recognize his master, वो अपने master को नहीं पहचान सके, therefore, इसलिए he did not allow them to enter the palace, इसलिए उन्होंने महाल में प्रिवेश करने के लिए उन्हें अनमत नहीं दिया, the next day, अगले दिन, when he recognized, जब उन्होंने पहचाना, दा महाराज, महाराज को, he was very nervous, nervous, भरबड़ाए हुए थे, बहुत भरबड़ाए हुए थे, but the महाराज gave him a big estate as reward, लेकिन महाराज ने उन्हें एक बड़ी जाजाग, प्रपरिटी, जागीर, उन्हें इंपुरसकार के रूप में दिया, देखने हैं, बहुत इंपॉर्ड़न टास्टेशन है पाजनग का, अगला है, section D literature का है, answer anyone question of the following 30-40 words, what is the sahib looking in for the garbage dump, why did the village come to school that day, why did the villagers came to school that day, why was it a surprise to friends, फिर है, किसी एनी टू, किसी दो का देना है, why was गांधी जी not permitted to draw water from the well at Rajendra Prasad's house in Patna, अठ्वा question है, answer anyone of the following questions in about 100 words, सौसब्दे में, what did Douglas decide to overcome his fear of water, how did Gandhiji reach Champara and what did he do there, अगला question 9th है, read the stanza given below and answer the question, that following, in poem को पढ़ना है, आगे लिखा गया PTO, आगे पूछा गया प्रशन उत्तर देना है, अगला question लेते हैं, देख रहे न, इसको उत्तर देना है, what is the poetic creed of kids, how does he express it, why are beautiful things never forgotten, why are beautiful things never forgotten, मदलब बहुत सुन्दर चीज़े हैं, क्यों सदेव नहीं भूलती हैं, कभी नहीं भूलती हैं, what blessing do the beautiful things are for us, according to the poet, 10 questions है, write the central idea upon the poem given below, my mother at 66, keeping quiet, I think of beauty, इन तीनों में सी किसी एक पर central idea लिखना है, question number 11, answer any one of the following question, in about 30 to 40 words is, how was the 100th tiger killed, देख रहे न, दूसरा है, how did the writer feel on reaching a tactical and why, how did Sadao and his wife determine that the man was an American professor of war, question number last, dry character sketch of Mr. Lamb, character is very important, याद कर लेना, board exam में जरूर आस रिपीट हो सकता है, do you think that this level was medium of escape for carly, why, देख रहे हैं, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो, तो वीडियो को like करना, subscribe करना, share करना, जै हिंद जै भारत,